Kundru का सब्जी कोई भी जब देखता है या सोचता है खाने के लिए इनकार करता है, खाता भी नहीं है। आप एक बार मेरे इस तरह से बना कर देखिए, जो नहीं खाने वाला भी हंड्रेड परसेंट गारंटी देता है वो ज़रूर खाएगा। एकदम क्रिस्पी और कुरकुरे मसालेदार। चलिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। अब देखिए कुंदरू जो है आपको हमेशा लेना है पूरा हरा कलर में, अंदर में आपको रेड कलर नहीं होना चाहिए, पूरा ग्रीन होना चाहिए। ये आप देख सक रहे होंगे। और एक कुंदरू को जो है आपको एट पीसेस कट करना है, बीस से दो पीस करना है, उसको चार चार आठ पीस करके कट कर लेना है और उसको एक बॉल में लेना है। कट करने के बाद इसको वॉश नहीं करना है, आप ध्यान रखना है। आपको कटिंग करने का पहले आप इसको वॉश कर लेना है। इसमें थोड़ा कलौंजी डालेंगे, one tablespoon one tablespoon जो है अजवाइन है उसमें डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और आपका टू टेबल स्पून करीब इसमें राइस राइस पाउडर डालेंगे। चावल का जो आटा आता है उसमें डालेंगे और इसमें बेसन ऐड करेंगे। बेसन जो होता है आपको थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में आप ले सकते हैं, थोड़ा कम भी ले सकते हैं। क्यों ज़्यादा डालेंगे तो क्या होगा, आपका जो कोटिन है ऊपर का बहुत मोटा हो जाएगा, खाने के लिए अच्छा नहीं लगेगा। इसके लिए थोड़ा सा कम डालिए और ऊपर से हल्का सा पानी इसमें ऐड कीजिए और इसको हाथ से अच्छा तरीका से मिक्स कीजिए। मिक्स करने के टाइम में आपको इसको ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना, हल्का हाथ से इसको मिक्स करना है। जैसे जो मसाला है पूरा अच्छा तरीका से इसमें लग जाना चाहिए। इसमें चिली पाउडर और कुछ आप मत डालिए, बस हम जो डाला ऐसे डालिए। और ऑयल आपको पूरा अच्छा तरीका से गर्म कर लेना है। देखिए तेल पूरा गर्म है। अब इसको इस तरह से छोड़ेंगे। फ्राई आप जब डालेंगे ना वो सट भी जाएगा ऑटोमेटिकली, अपने आप ही वो खुल जाएगा, एक ही अलग अलग हो जाएगा, कोई भी एक से चिपकेगा नहीं, पूरा अच्छा तरीका से फ्राई हो जाएगा। ये लंच में आप दाल लीजिए या सांभर लीजिए, किसका भी साथ आप खा सकते हैं। लंच का टाइम में बहुत बढ़िया लगता है, बहुत बढ़िया रेसिपी है। ज़रूर आप एक बार ट्राई कीजिए रेसिपी, हम गारंटी देता हूँ हमको बहुत ही अच्छा लगेगा। अब देखिए पूरा जो है कुंदरू इसमें हम डाल दिया हूँ। थोड़ा डालने के बाद इसको हल्का इस तरह से आपको हिलाना है, इसको जल्दी जल्दी इसको मिक्स नहीं करना है और ज़्यादा इसको हिलाना नहीं है, क्योंकि जो बैटर है ना वो खुल जाने का चांस रहता है। अब ये देखिए हाफ डन फ्राई हो चुका है और थोड़ा सा गोल्डन कलर होने तक इसको फ्राई करेंगे। थोड़ा कड़क भी हो जाएगा, खाने के लिए मज़ेदार लगेगा, एकदम बढ़िया लगेगा। देखिए अब ये देखिए पूरा फाइनली जो है फुल डन हो चुका है। अब इसको थोड़ा हम निकाल लेंगे। देखिए निकालने के बाद इसमें थोड़ा मसाला भी हम ऐड करूँगा ऊपर से, तब जाके ये खाने में बहुत बढ़िया लगेगा। आप देख सक रहे होंगे कितना बढ़िया फ्राई किया हुआ। अब जब इसको निकाले, एक नीचे पेपर या टिश्यू पेपर डालिए। अब देखिए Crispy Kundru जो है फ्राई होके रेडी है। देख सक रहे होंगे आप कितना बढ़िया फ्राई हुआ, पूरा अलग अलग है, कलर भी कितना मस्त है। अब इसमें डाल देंगे ऊपर से थोड़ा चाट मसाला और थोड़ा चिली पाउडर। अच्छा तरीके से इसको मिक्स कर लीजिए। ज़रूर ये रेसिपी का घर में ट्राई कीजिए। आशा करता हूँ रेसिपी आपको पसंद आएगा।
पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट एक प्लीज़ एक कमेंट कीजिए। देखिए कितना बढ़िया है। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।